नमस्कार, मैं हूं साक्षी। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले अब एक नजर सुर्खियों पर। चुनाव आयोग ने पहले चरण के मतदान के लिए नोटिफिकेशन किया जारी। Bihar के नए गृह सचिव होंगे Pratyaya Amrit. मीडिया कर्मी postal ballot से कर सकेंगे मतदान। होली के मौके पर यूपी Bihar के लिए special train चलाने का ऐलान। Bihar में सैकड़ों शिक्षकों की जाएगी नौकरी। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। चुनाव आयोग ने पहले चरण के मतदान के लिए नोटिफिकेशन किया जारी। लोकसभा चुनाव के मतदान के लिए चुनाव आयोग ने पहले चरण का नोटिफिकेशन जारी किया है और उसमें Bihar की चार सीटों पर मतदान होगा। 19 अप्रैल को मतदान होगा और पहले फेज के लिए पैच और पहले फेज के लिए नामांकन की प्रक्रिया 28 मार्च तक चलेगी और इसके साथ ही प्रत्याशी के नामांकन दाखिल करने के बाद 30 मार्च तक जांच की जाएगी और उसके बाद 2 अप्रैल तक प्रत्याशी अपना नाम वापस ले सकेंगे। मालूम हो कि पहले चरण में Bihar की चार सीट यानी कि गया, नवादा, जमुई और औरंगाबाद में voting होगी और इन सीटों के लिए आज से नामांकन शुरू हो चुका है। राज्य में 40 सीटों पर लोकसभा का चुनाव होना है। BPSC शिक्षक भर्ती परीक्षा का पेपर printing press से हुआ था लीक। Bihar लोक सेवा आयोग की ओर से 15 मार्च को शिक्षक भर्ती परीक्षा फेज तीन का आयोजन हुआ था। इस मामले में गिरफ्तार मास्टरमाइंड विशाल कुमार चौरसिया ने एसआईटी की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है। उसने जानकारी दी है कि तीसरे चरण की बहाली का प्रश्न पत्र कोलकाता के printing press से ही लीक हुआ था। मास्टरमाइंड ने कुछ कर्मियों की सहायता से अपने कुछ साथियों के साथ मिलकर पेपर आउट करवाया था। बताया जाता है कि प्रिंटिंग पूरी होने से पहले ही प्रश्न पत्र को पेन ड्राइव में लिया गया था और इसे बाहर लाकर प्रिंट करवाया गया। इस कारण इसमें बार कोड नहीं था। फिलहाल ईओयू इस मामले की जांच में जुटी है। Bihar के नए गृह सचिव होंगे Pratyaya Amrit. Pratyaya Amrit Bihar के नए गृह सचिव होंगे। मालूम हो कि इनकी पहचान राज्य में एक ईमानदार और होनहार आईएएस अधिकारी के रूप में है। इनके द्वारा ही पुल निगम और बिजली बोर्ड को लाभकारी बनाया गया था। इसके लिए उन्हें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से सम्मानित किया गया था। आपको बता दें कि Pratyaya Amrit सीएम नीतीश कुमार के बेहद करीबी अधिकारी माने जाते हैं। अपने काम को लेकर ये बेहद संजीदा भी है। Pratyaya Amrit साल उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के आईएएस अधिकारी है। अपने काम को लेकर ये हमेशा चर्चा में बने रहते हैं। मीडिया कर्मी postal ballot से कर सकेंगे वोट। लोकसभा चुनाव की घोषणा हो चुकी है। इस संबंध में अब निर्वाचन आयोग ने मीडिया कर्मियों को लेकर बड़ा निर्णय लिया है। दरअसल इलेक्शन कवरेज में लगे मीडिया कर्मी postal ballot से मतदान कर सकेंगे। चुनाव आयोग की ओर से मीडिया कर्मियों को आवश्यक सेवा की श्रेणी में रखा गया है और उसके बाद इन्हें postal ballot से मतदान करने की अनुमति दी गई है। आपको बता दें कि इसे लेकर चुनाव आयोग की ओर से अधिसूचना जारी हुई है। मीडिया कर्मी भी postal ballot से मतदान के अधिकार का प्रयोग कर सकेंगे।
Bihar में सैकड़ों शिक्षकों की जाएगी नौकरी। Bihar में शिक्षा विभाग फर्जी शिक्षकों के खिलाफ कार्रवाई करने जा रही है। बताया जाता है कि पंद्रह दिनों के अंदर ही 815 शिक्षकों की नौकरी जा सकती है और इससे संबंधित पत्र प्राथमिक शिक्षा निदेशक ने जिला शिक्षा पदाधिकारियों को भेजा है। जानकारी के अनुसार जांच के दौरान 2226 नियोजित शिक्षक फर्जीवाड़ा में दोषी पाए गए और इनमें से 1310 शिक्षकों की सेवा नियोजन इकाई की ओर से खत्म कर दी गई। जानकारी के अनुसार Bihar के कई जिलों में नियोजित शिक्षकों पर कार्रवाई होगी और इसमें भागलपुर, बक्सर, सिवान, सहरसा, कटिहार, बेगूसराय, शिवहर आदि जिला शामिल है। होली के मौके पर यूपी Bihar के लिए special train चलाने का ऐलान। होली के मौके पर यूपी Bihar के लिए special train चलाने का ऐलान हुआ है और तीन जोड़ी पैच तीन जोड़ी और ट्रेन और एक one way Holi special train का परिचालन किया जाएगा। अब कुल सड़सठ जोड़ी होली स्पेशल ट्रेनें चलेगी। Ahmedabad Danapur special, Surat Barauni special, Udhna Ara Valsad अनारक्षित superfast special, Howrah Khatipura, Jaipur one way Holi special train का परिचालन होगा। रेलवे की ओर से सूचना जारी की गई है। इसमें बताया गया है कि अहमदाबाद, सूरत, उधना और हावड़ा से स्पेशल ट्रेनें चलेगी। मालूम हो कि यात्रियों की भीड़ और सुविधा को देखते हुए special train के परिचालन की घोषणा हुई है। Mahatma Gandhi Setu के समानांतर नए पुल का होगा निर्माण। Mahatma Gandhi Setu के समानांतर नए पुल का निर्माण कार्य किया जाएगा। जान, जानकारी के अनुसार साल 2025 में ये बनकर तैयार होगा। उसके बाद उत्तर Bihar का आवागमन और आसान हो जाएगा। Mahatma Gandhi Setu के समानांतर नए पुल का निर्माण कार्य 45 प्रतिशत तक पूरा हो चुका है। पटना के जीरो माइल से लेकर हाजीपुर बीएसएनएल गोलंबर तक 14.5 किलोमीटर लंबे पुल का निर्माण कार्य किया जा रहा है और उसमें 5.6 किलोमीटर का हिस्सा गंगा के ऊपर बन रहे चार लेन पुल का होगा। जानकारी के अनुसार यहाँ पुल के दोनों ओर 8.9 किलोमीटर लंबी आठ लेन की मुख्य सड़क के निर्माण के साथ ही दो दो लेन के सर्विस रोड का भी निर्माण कार्य होगा। और इधर गायघाट, अगमकुआं और पासवान चौक के पास भी ओवरब्रिज का निर्माण किया जाएगा। Bihar में आचार संहिता उल्लंघन के हजारों मामले में FIR दर्ज। Bihar में आचार संहिता उल्लंघन के हजारों मामले में FIR दर्ज किया गया है। लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका और इसके साथ ही पूरे देश में आचार संहिता लागू है। कई चीजों पर पाबंदी लगाई गई है। आदेशों का पालन नहीं करने पर बक्सर, पूर्णिया, पूर्वी चंपारण और शेखपुरा में बिना अनुमति के भाषण करने को लेकर प्रशासन की ओर से FIR दर्ज हुआ है। और इसके अलावा मधेपुरा जिले में लाउड स्पीकर बजाने को लेकर कानून का उल्लंघन मामले में केस दर्ज हुआ है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के कार्यालय में इससे संबंधित रिपोर्ट भेजी गई है और उसके मुताबिक पिछले 24 घंटे में हजारों मामले दर्ज हुए हैं। Ashok Rajpath के नीचे मेट्रो सुरंग का निर्माण कार्य मई से होगा शुरू।
Ashok Rajpath के नीचे मेट्रो सुरंग का निर्माण कार्य मई के महीने से शुरू होगा। दो दशमलव पाँच किलोमीटर तक इसके लिए खुदाई होगी और पटना विश्वविद्यालय से लेकर गांधी मैदान तक मेट्रो के कॉरिडोर दो का निर्माण कार्य मई के महीने में शुरू किया जाएगा। फ़िलहाल मोइनुल हक स्टेडियम से पटना विश्वविद्यालय के बीच, गांधी मैदान से लेकर आकाशवाणी के बीच भूमिगत खुदाई का निर्माण कार्य हो रहा है और दो तीन दिन में स्टेडियम से विश्वविद्यालय के बीच टीबीएम बाहर आने की बात कही गई है। इस टीबीएम मशीन को साल 2023 के अप्रैल के महीने में लॉन्च किया गया था और उसके बाद इसे गांधी मैदान से दोबारा लॉन्च किया जाएगा। आरजेडी विधायक शंभुनाथ यादव के ठिकानों पर ईडी की रेड। देश में एक तरफ़ लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया गया है तो दूसरी ओर राजद के विधायक शंभुनाथ यादव के ठिकानों पर ईडी की रेड हुई है। राज्य के बक्सर ज़िले के ब्रह्मपुर के विधायक के ठिकानों पर ईडी ने छापा मारा है। जानकारी के अनुसार ये छापेमारी आय से अधिक संपत्ति के मामले में हुई है। शंभुनाथ यादव के बक्सर स्थित आवास पर आज सुबह ईडी की टीम पहुँची और इस कारण हड़कंप मच रेड के दौरान विधायक के आवास के बाहर भारी संख्या में पुलिस बल की तैनाती की गई थी और इस दौरान किसी को भी अंदर जाने की अनुमति नहीं थी। लालू प्रसाद के करीबी की संस्कृत बोर्ड के अध्यक्ष पद से छुट्टी। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने लालू प्रसाद यादव को बड़ा झटका दिया है। उनके करीबी भोला यादव की संस्कृत बोर्ड के अध्यक्ष पद से छुट्टी कर दी गई है और इसके साथ ही मदरसा बोर्ड के बाद संस्कृत बोर्ड का विघटन हो चुका है। Bihar सरकार की ओर से इससे संबंधित सूचना जारी हुई है। जानकारी के अनुसार लालू प्रसाद यादव के करीबी भोला यादव 27 जुलाई 2023 से इस पद पर अध्यक्ष के तौर पर कार्यरत थे। महागठबंधन सरकार में इनकी नियुक्ति हुई थी और लालू प्रसाद यादव के प्रभाव से इन्हें नियुक्त किया गया था। हालाँकि अब इन्हें Bihar सरकार ने हटा दिया है। सत्रह साल जेल काटने के बाद बासठ साल की उम्र में कुख्यात अशोक महतो ने की शादी। सत्रह साल जेल की सजा काटने के बाद बासठ साल की उम्र में कुख्यात अशोक महतो ने शादी की है और उसके बाद चर्चा की जा रही है कि वो अपनी पत्नी को मुंगेर की लोकसभा सीट से राजद के टिकट पर चुनाव लड़वा सकते हैं। जानकारी के अनुसार अशोक महतो के ऊपर ही web series Khakee the Bihar chapter को बनाया गया था। कड़ी मशक्कत के बाद आईपीएस अधिकारी अमित लोढ़ा ने इन्हें गिरफ़्तार किया था। मालूम हो कि साल 1990 के दौरान नवादा में अशोक महतो बाहुबली के नाम से मशहूर हुआ करते थे और साल 2023 में ये 17 साल बाद जेल की सजा काटकर बाहर निकले। नवादा जेल ब्रेक कांड सहित कई मामलों में इनकी संलिप्तता थी। Papu Yadav ने लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव से की मुलाकात। जाप सुप्रीमो Papu Yadav ने राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव और Bihar विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव से मुलाकात की है और उसके बाद कहा जा रहा है कि लालू यादव ने उन्हें आशीर्वाद दिया है। साथ ही Papu Yadav इंडिया गठबंधन का हिस्सा बन सकते हैं।
मालूम हो कि Papu Yadav ने पहले ही साफ किया था कि वो पूर्णिया की लोकसभा सीट से चुनाव लड़ना चाहते हैं। लालू यादव से मुलाकात के बाद Papu Yadav ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट शेयर किया और साथ ही उन्होंने कहा है कि अभिभावक पिता तुल्य लालू प्रसाद यादव और भाई तेजस्वी यादव से मुलाकात हुई। इस दौरान उन्होंने भाजपा को जीरो पे आउट करने की रणनीति पर चर्चा की है। साथ ही इनका लक्ष्य है कि इंडिया गठबंधन मजबूत हो। केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस का इस्तीफा राष्ट्रपति ने किया स्वीकार। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस का इस्तीफा मंजूर कर लिया है। वो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज मंत्री थे। इनका इस्तीफा स्वीकार हो जाने के बाद अब इनकी जिम्मेदारी कैबिनेट मंत्री किरण रिजिजू संभालेंगे। मालूम हो कि राष्ट्रपति के प्रेस सचिव की ओर से प्रेस विज्ञप्ति जारी हुई है और उसमें कहा गया है कि प्रधानमंत्री की सलाह के मुताबिक केंद्रीय मंत्रिपरिषद से पशुपति कुमार पारस का इस्तीफा तत्काल प्रभाव से स्वीकार किया गया है और इसके साथ ही पीएम की सलाह के अनुसार ही कैबिनेट मंत्री किरण रिजिजू को उनके मौजूदा पोर्टफोलियो के साथ ही फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री मंत्रालय का प्रभार सौंपा गया है। आईपीएल 2024 में दिल्ली कैपिटल्स के कप्तान होंगे ऋषभ पंत। आईपीएल 2024 में दिल्ली कैपिटल्स के कप्तान ऋषभ पंत होंगे। डीसी के चेयरमैन पार्थ जिंदल की ओर से ये ऐलान हुआ है। आपको बता दें कि ऋषभ पंत ने 14 महीने बाद क्रिकेट में वापसी की है और इसके साथ ही ये आईपीएल 2024 में बैटिंग के साथ ही कप्तानी करते हुए नजर आएंगे। ऋषभ पंत ने आईपीएल 2024 में डेविड वार्नर को रिप्लेस किया है। इन्होंने आईपीएल के पिछले सीजन में दिल्ली की कप्तानी की थी। डेविड वार्नर के नेतृत्व में दिल्ली की टीम कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर सकी थी। दरअसल साल 2023 के दिसंबर महीने में ऋषभ पंत हादसे का शिकार हुए थे और उसके बाद एनसीए ने उन्हें फिटनेस का क्लियरेंस दे दिया है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत से लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है और जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है धर्मेंद्र कुमार, सादुल्ला पालवी, वेद प्रकाश सिंह, अनवर करीम खान, नौशाद राजा, सुजीत गोप, सुशील कुमार मोदी, राजकिशोर महतो, मनोज कुमार, गोनर शर्मा, रंजीत मिश्रा, रवि कुमार राम, रमल किशोर झा, मोहम्मद शकीर हुसैन और रवि शंकर। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का हमारा सवाल है कि आपके अनुसार क्या Papu Yadav महागठबंधन के साथ मिलकर लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना नहीं भूलें। धन्यवाद।